हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? सब लोग अच्छे हैं ना? चलिए बहुत अच्छी बात है। तो देखिए, हम लोगों ने चैप्टर नंबर फोर यानी कि लेजर को स्टार्ट किया है, जिसमें हमारा जो लेक्चर नंबर वन है वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। तो उसमें हमने किसके बारे में जाना था, याद है आप लोगों को? मैंने आपको वहाँ पर लेजर के बारे में बताया था, ठीक है। अभी इस वीडियो में हम लोग क्या जानने वाले हैं, तो जो आपका trial balance होता है ना, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। जैसे कि अकाउंटिंग प्रोसेस भी मैंने आपको बताया था। सबसे पहले आता है स्टूडेंट्स जर्नल, ठीक है। फिर उसके बाद देखो, इसकी मदद से हम लोग क्या करते हैं, लेजर प्रिपेयर करते हैं। और फिर लेजर की मदद से आप लोग क्या बना सकते हो, तो जो आपका trial balance होता है ना, इसे आप लोग प्रिपेयर कर सकते हैं। यानी कि अगर आपको trial balance बनाना है तो आपके पास लेजर अकाउंट होने चाहिए, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, लेजर अकाउंट के बैलेंसेस को ही trial balance के अंदर ला करके लिखते हैं, ठीक है। समझ रहे हो कि नहीं? तो trial balance कैसे बनाया जाता है वो मैं आप लोग को बता दूँगी जब भी हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ना, तब क्या करना है, कैसे करना है, ठीक है। आपको लेजर अकाउंट दिया रहेगा या फिर आप लेजर अकाउंट बनाओगे और फिर उसकी मदद से आपको trial balance बनाना रहेगा। तो क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम पे आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। अभी बस ये जो trial balance के रिलेटेड जो कुछ भी थियरी पार्ट है उसे हम लोग यहाँ पर समझेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि trial balance का डेफिनेशन क्या होता है। पहले तो ये डेफिनेशन आप लोग समझ लीजिएगा, एकदम सिंपल है, पढ़ो तो सही। देखो क्या लिखा है कि trial balance is a statement. सबसे पहली बात, ये जो आपका trial balance है ना, ये क्या होता है, तो ये एक स्टेटमेंट होता है, ये अकाउंट नहीं होता है, इस बात को ध्यान में रखना, ठीक है। तो ये क्या है बच्चों, ये एक स्टेटमेंट होता है prepared with the debit and credit balances of ledger accounts. यानी हम लोग क्या करते हैं, trial balance के अंदर जो भी लेजर अकाउंट के डेबिट और क्रेडिट बैलेंसेस होते हैं उनकी रिकॉर्डिंग हम लोग करते हैं, ठीक है। किस लिए करते हैं, देखो यहाँ पे क्या बताया गया है कि to test the arithmetical accuracy of the books. अच्छा, ये अरिथमेटिकल एक्यूरेसी का मतलब क्या हुआ, तो देखो जैसे कि हमने देखा था जब भी हम लोग जर्नल कर रहे थे, जर्नल आपको याद है चैप्टर नंबर थ्री, उसमें हमने देखा था ना डेबिट और जो क्रेडिट बैलेंसेस होते थे वो हमेशा क्या आते थे, इक्वल आते थे, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं। तो debit and credit balances equal आने का मतलब क्या है, अरिथमेटिकल एक्यूरेसी, ठीक है, यही होता है अरिथमेटिकल एक्यूरेसी। तो उसी तरीके से जब आप लोग trial balance बनाएँगे ना, तो वहां पर भी आपका डेबिट बैलेंस और जो क्रेडिट बैलेंस है ना वो क्या रहना चाहिए, सेम रहना चाहिए, ठीक है। उसी को चेक करने के लिए हम लोग ये trial balance बनाते हैं, ये डेफिनेशन में ये बात बताई गई है, ठीक है। तो एकदम सिंपल है, आप पढ़ोगे आपको समझेगा, ठीक है। चलो अभी हम नेक्स्ट किसकी बात करेंगे, तो utility of a trial balance. देखो बच्चों, trial balance का यूटिलिटी क्या है, तो यहाँ पे बस तीन ही पॉइंट्स है एकदम सिंपल वाले। देखो पहला क्या बताया गया है कि it shows balances of different ledger accounts, यानी कि trial balance के अंदर क्या होता है, हम लोग क्या रिप्रेजेंट करते हैं, तो जो अलग-अलग लेजर अकाउंट्स होते हैं उनके बैलेंसेस को इसके अंदर दिखाया जाता है, चाहे वो डेबिट बैलेंस हो या फिर क्रेडिट बैलेंस हो, ठीक है।
फिर it proves the arithmetical accuracy of books of accounts. देखेंगे जब भी आप लोग ना ये trial balance बनाएंगे ना तो वहाँ पे डेबिट बैलेंस और जो क्रेडिट बैलेंस है ना वो क्या रहेगा, हमेशा सेम ही रहेगा। तो ये क्या करता है, ये प्रूव करता है arithmetical accuracy of books of accounts, ठीक है। और इसकी मदद से हम लोग क्या कर सकते हैं, फाइनल अकाउंट प्रिपेयर कर सकते हैं। देखो अभी ये जो trial balance है ना, इसके बाद क्या आता है स्टूडेंट्स, फाइनल अकाउंट आता है, यानी कि इसकी मदद से हम लोग फाइनल अकाउंट बनाते हैं, ठीक है। तो इसके भी क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे बाद में आगे वाले लेसन्स में, अभी तो बस हमें यहीं तक पढ़ना है, ठीक है, समझ गए। तो ये था बच्चों इसका यूटिलिटी। चलिए अभी हम लोग फीचर समझ लेते हैं, features of a trial balance. तो देखो पहला तो ये है कि it is just a statement, ये बस एक स्टेटमेंट है, ये कोई अकाउंट नहीं है, इस बात को ध्यान में रखना, ठीक है। हो सकता है कि आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ, मतलब पूछ दिया जाए कि trial balance क्या है, ये अकाउंट है या फिर स्टेटमेंट है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए बताइए। तो ये एक स्टेटमेंट होता है, अकाउंट नहीं होता है, ठीक है। फिर दूसरा पॉइंट देखिएगा, it is a list of balances of all ledger accounts, यानी कि जो लेजर अकाउंट्स होते हैं ना उनके सभी बैलेंसेस को इसके अंदर रिकॉर्ड किया जाता है, इसीलिए हम इसको बोल सकते हैं कि ये क्या है, तो it is a list of balances of all ledger accounts, ठीक है। एंड यहाँ पे ये देख लीजिएगा, it can be prepared at any time during the accounting period, यानी कि हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको कभी भी प्रिपेयर कर सकते हैं, या तो आप साल में तीन बार करिए यानी चार चार महीने बाद, या फिर आप, अ, एक साल में दो बार भी मतलब प्रिपेयर कर सकते हो trial balance को, या फिर आप साल में एक बार भी कर सकते हो, ठीक है। वो बिजनेस के नेचर के ऊपर डिपेंड करता है, ऐसा कोई फिक्स नहीं है, ठीक है। अभी ये लास्ट वाला पॉइंट देख लीजिएगा बच्चों, इसमें क्या बात बताई गई है कि if the book are arithmetically accurate, यानी कि अगर आपका बुक क्या है अरिथमेटिकली एक्यूरेट है, then होता क्या है कि total of all debit balances of a trial balance will be equal to the total of all credit balances, यानी कि डेबिट बैलेंसेस का टोटल और जो क्रेडिट बैलेंस का टोटल है ना वो दोनों इक्वल होना चाहिए। और अगर ऐसा है तो आप बोल सकते हो कि हमने जो भी प्रिपेयर किया है अपना अकाउंट, ठीक है, वो क्या है अरिथमेटिकली एक्यूरेट है, यानी सब कुछ सही सही है, कुछ भी हमने गलत नहीं किया है, ठीक है। तो याद रखिएगा trial balance में डेबिट बैलेंसेस और जो क्रेडिट बैलेंसेस है वो सेम रहने चाहिए, है ना। तो बस यहाँ पर हमें इतना ही जानना था। हमने क्या-क्या देखा स्टूडेंट्स, हमने trial balance के बारे में जाना, इसका डेफिनेशन देखा, इसकी यूटिलिटी, और हमने यहाँ पे इसके फीचर समझे, ठीक है। आपको थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करती हूँ। देखो trial balance होता कैसा है, ऐसे करके लाइन खींचने का ऊपर से, फिर ऐसे, फिर ऐसे, ठीक है। यहाँ पे एक लाइन करोगे, मतलब एक लाइन खींचोगे, यहाँ पर एक लाइन खींचोगे, ठीक है। पहले वाले कॉलम में हम लोग क्या करते हैं, डेबिट बैलेंसेस लिखते हैं, यहाँ पे ना क्रेडिट बैलेंस लिखते हैं, ठीक है। और यहाँ पे पर्टिकुलर्स आता है, मतलब यहाँ पे ना अकाउंट के नाम आते हैं, जैसे कि कैश रहेगा तो कैश आएगा, फिर परचेज आएगा। इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, trial balance को प्रिपेयर करते हैं और ऐसे करके हम लाइन खींच देते हैं। आपको पता चलेगा जब मैं बनाऊंगी ना क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम पे, तो बहुत ही अच्छे तरीके से समझेगा। अभी तो बस मैंने आपको ऐसे ही दिखा दिया, ठीक है। तो चलिए आप लोग अपनी नोटबुक में नोट्स बना रहे हैं ना, तो उसमें आप इसको भी लिख लीजिएगा, ओके।
तो अभी नेक्स्ट वीडियो से हम लोग क्या करेंगे, तो डायरेक्टली जो आपके प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हैं उनको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो आगे वाले वीडियोस को आप लोग ज़रूर देखिएगा, ठीक है। आपको सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएंगी, ठीक है ना। तो चलिए बच्चों चलते हैं, गुड बाय एवरीवन।